है नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel the big bull 420 पर। आई होप गाइस आप सभी अच्छे होंगे। आज हम जैसा कि आपको पता है डेली एक मार्केट एनालिसिस वीडियो निकालते हैं जिसमें हम बात करते हैं Nifty Banknifty को स्टॉक्स के बारे में। उसी तरह आज भी हम जो है Nifty Banknifty को स्टॉक्स के बारे में बात करेंगे। मेनली Nifty Banknifty के बारे में बात करेंगे। डे टाइम फ्रेम पर से अपन जो है Banknifty को धीरे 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 छोटे टाइम फ्रेम पर आके समझेंगे कि मंडे को मार्केट में किन अच्छे लेवल्स पर अच्छा मूवमेंट देखने को मिल सकता है। एक बार Dow Jones Singapore Nifty market gap up है, गैप डाउन है, इसका भी थोड़ा सा देख लेते हैं मार्केट क्या कर रहा है। सो, थोड़ा सा रुकेगा। देखिए कहीं ना कहीं मार्केट एक काफ़ी अच्छा गैप अप होता हुआ दिख सकता है हमें। जिस हिसाब से हमें ग्लोबल मार्केट दिख रहा है उसके अकॉर्डिंग मार्केट में Nifty Banknifty में कुछ अच्छा एक गैप अप हमें देखने को मिल सकता है, संभावना है। सो, ठीक है, वीडियो में आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले अपन Banknifty को समझेंगे। देखिए वीडियो चालू करने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन हिट कर दीजिएगा। आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले Banknifty को समझना चाहूँगा मैं। Banknifty का अगर आप देखिए पिछले कुछ समय का एक अराउंड ये लेवल है, ये जोन है, ठीक है। This is too important level for us यार, क्योंकि ये एक जोन है, लेवल नहीं है, ये एक जोन है, सप्लाई जोन है। अगर आप देखेंगे काफ़ी ज़्यादा बार जो है मार्केट ने इस जगह से, इस पर्टिकुलर लेवल से सप्लाई ली है। अगर आप थोड़ा सा इसे ध्यान से देखेंगे, सप्लाई है, सप्लाई है, सेलिंग है, सेलिंग है, सेलिंग है। मार्केट जितनी बार ऊपर गया है अराउंड जो ये एक पूरा जोन है, इस जोन में से मार्केट ने क्या लिया है, प्रेशर लिया है, मार्केट यहाँ नीचे आया है। सो, देखते हैं अब इसके आने वाले कुछ समय में भी मार्केट क्या इस जोन की रिस्पेक्ट देता है। थोड़ा सा अगर आप देखो मार्केट में ट्रेंड होता है, आपको पहले भी मैंने बहुत अच्छे से समझा है कि मार्केट हमेशा ट्रेंड्स में काम करता है, ठीक है। मार्केट ट्रेंड्स में काम करता है और मार्केट में तीन प्रकार के ट्रेंड होते हैं। एक होता है अप ट्रेंड, एक होता है डाउन ट्रेंड, एक होता है साइडवेज ट्रेंड, ठीक है। ये तीन ट्रेंड मार्केट में एक्चुअल में होते हैं। अगर हम बात करें, ये मार्केट का एक अप ट्रेंड था एग्जैक्टली, जब मार्केट क्या करता है, हायर हाई बनाते हुए इस हाई को जो प्रीवियस हाई है इसे ब्रेक ना कर पाए, देन वापस नीचे आए, तो मार्केट का कहते हैं कि भैया जो एक अप ट्रेंड चल रहा था वो अभी हाल फिलहाल में रुक गया है या वो वीक हो चुका है, वो अभी थोड़ा सा रुक चुका है, थोड़ा होल्ड ले चुका है। अब देखो अगर मार्केट क्या करता है, इस अपर साइड के वीक को ना ब्रेक कर पाए और साथ ही साथ जो लोअर वीक है इसे भी मार्केट ब्रेक ना कर पाए और इसके अंदर रहे, तो उसे बोलते हैं कंसोलिडेशन। फिर इसे हम बोल देते हैं कि भैया मार्केट क्या है, साइडवेज है, क्या Market ने इस स्विंग को ब्रेक किया था? The answer is no. अगर यहाँ देखें इस जोन में इस विक को Market ने ये जो एक स्विंग था इसको ब्रेक नहीं किया। अब क्या Market ने इस स्विंग को ब्रेक किया था? क्या इसके नीचे कैंडल क्लोज है? The answer is no. Market gap down हुआ तो Market वापस ऊपर निकल गया। Market क्या कर रहा है? Market इन दो लेवल्स में Market अभी साइडवेज है। देखो अगर Market अब वापस एक साइडवेज ट्रेंड में आ चुका है तो कहीं ना कहीं अगर Market इसे अपर साइड ब्रेकआउट करता है तो वापस हम बोल सकते हैं कि भैया एक होल्ड लेके Market ने क्या किया है, अपना जो एक अप ट्रेंड इस प्रकार से चल रहा था उसे कंटिन्यू किया है। क्या किया Market ने अप ट्रेंड चल रहा था उसे कंटिन्यू किया है। अब Market इस साइडवेज कंसोलिडेशन से अगर Market क्या करता है, डे टाइम फ्रेम पर समझ रहे हैं, अगर डाउन साइड ब्रेकडाउन करता है, डाउन साइड लेवल तोड़ता है, तो फिर अपन Market में बोल पाएंगे कि Market ने कंसोलिडेशन को डाउन साइड में तोड़ा है। लेकिन डाउन साइड में भी एक तो ये चीज़ है ही है कि अपन डाउन साइड में ब्रेकडाउन होते से मान लेंगे ट्रेंड स्ट्रॉन्ग है, और एक होता है Market जैसे ही क्या करे, ये जो एक स्विंग बना है, ये वाला स्विंग है मान लो, इसे तोड़ता है, then वापस ऊपर आके वापस ये वाला स्विंग तोड़ता है, तो अपन Market में एक स्ट्रॉन्ग डाउन ट्रेंड की जो है एक्सपेक्टेशन कर सकते हैं, स्ट्रॉन्ग डाउन ट्रेंड, क्योंकि कहीं ना कहीं स्विंग्स का बनना Market में बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है एक हेल्दी ट्रेंड के लिए। Banknifty में कुछ डाउन साइड के भी जोन लगा लेते हैं जो हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण रहेंगे, हेल्पफुल रहेंगे। बाय the way ये कुछ ज़्यादा ही महत्वपूर्ण एक इसे बोल सकते हैं। देखो अपर साइड को बोलते हैं सप्लाई, जब इस प्रकार का जोन बनता है ना तो अपर साइड वाले को बोलते हैं सप्लाई, तो डाउन साइड वाले को क्या बोलते हैं, डिमांड जोन। ठीक है, ये दोनों जोन हैं, ये दोनों जोन हैं, अपर साइड का सप्लाई, नीचे का डिमांड है। देखो Market ने पहले और साथ ही साथ जब Market इसके ऊपर निकल जाएगा तो ये जो सप्लाई है ये काहे में कन्वर्ट हो जाएगा, यही आपका डिमांड में भी कन्वर्ट हो जाएगा। याद रखिएगा अगर Market इसके ऊपर सस्टेन करता है तो Market का यही एक डिमांड बन जाता है। पहले ये क्या था, सप्लाई था, अब Market गैप अप हुआ, then Market ने इसमें बहुत अच्छे से क्या लिया है, डिमांड लिया है, बहुत अच्छे से कंसिस्टेंटली बहुत बार Market ने डिमांड ली। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, अराउंड नौ ट्रेडिंग डेज जो है Market इन दोनों रेंज में रह चुका है। अब काफ़ी ज़्यादा एक हो सकता है हमें किसी वन साइडेड एक डायरेक्शनल रैली देखने को मिले। देखते हैं ये डाउन साइड का, सॉरी ये जो एक साइडवेज ट्रेंड है Market इसे कितना कंटिन्यू करता है। इसे वन आवर टाइम फ्रेम पर समझने का ट्राई करते हैं क्या है। ठीक है, वन आवर टाइम फ्रेम पर भी काफ़ी ज़्यादा क्लियरली अपनों को ये लेवल्स की वैल्यू दिख रही है, बहुत ज़्यादा क्लियर है भैया। Market को ज़्यादा टफली समझने का ज़रूरत नहीं है, Market में सिर्फ लेवल्स पे काम करोगे तो भी बहुत अच्छा समझोगे। देखो सप्लाई सप्लाई सप्लाई, इतना ऊपर जाने के बाद भी Market में सप्लाई सप्लाई सप्लाई, सो कहीं ना कहीं Market अपर साइड में बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रजिस्ट है। ये देख लीजिए, ये देख लीजिए, ये देख लीजिए। अब ये जो जोन होता है ना, इन जोन में ये चीज़ भी समझ लीजिएगा, Market यहाँ से भी रिटर्न आ सकता है ऊपर जाने के बाद, Market यहाँ से भी रिटर्न आ सकता है, Market एट द एंड से भी रिटर्न आ सकता है। जोन होता है, जोन में हर एक लेवल पे कहीं ना कहीं सेलर बैठा होता है।
ठीक है, जोन अपना प्राइस एक्शन के बेस पे निकाला। पंद्रह मिनट टाइम फ्रेम पर अपन अपनी फाइनल एनालिसिस जो है कंप्लीट करेंगे Banknifty के अंदर कि भाई Banknifty का पंद्रह मिनट के लिए हमारे कौन से ऐसे महत्वपूर्ण लेवल्स हो सकते हैं जो Market में हमें कुछ ना कुछ हेल्प कर सकते हैं। देखिए अब यहाँ जो है लेवल्स के ऊपर बात करें, क्लियर कट लेवल आपके लिए निकालेंगे। अ, सबसे महत्वपूर्ण लेवल है इकतालीस हज़ार पाँच सौ बाईस का, और उसके बाद एक महत्वपूर्ण लेवल आपका निकल के आ रहा है इकतालीस हज़ार सात सौ का। ठीक है, दोनों ज़्यादा महत्वपूर्ण लेवल है। अ, अब एक लेवल और मैं निकाल के दूंगा जिसकी सहायता से हमें थोड़ा सा और क्लियरिटी मिले, क्योंकि ये तो काफ़ी ज़्यादा बड़े लेवल्स हो चुके हैं। देखो यार, मैं तो आपको और इसमें भी थोड़ी सी क्लियरिटी दे के ये चीज़ बता देता हूँ कि दोस्तों देखिए, अगर Market क्या होता है, गैप अप ओपन होता है, तो अगर Market इस इकतालीस हज़ार सात सौ के ऊपर अगर सस्टेन करता है तो अपन Market में एक बुलिश रह सकते हैं थोड़ा सा, क्योंकि फिर लेवल टूटता है। लेकिन अगर Market गैप अप होता है, यहाँ कहीं Market ओपन होता है, यहाँ जाता है, थोड़ा सा भी बेरिशनेस बता देता है, कोई नेगेटिव प्राइस एक्शन बता देता है, तो फिर Market में अपन थोड़ा सा एक मतलब टाइम लेके सेलिंग कर सकते हैं। I think मतलब छोटा सा एसएल मैं जो बताता हूँ ना लाइव में भी आपको पता है, डेली लाइव आता है अपना, तो कहीं ना कहीं वो चीज़ भी मैं आपको बताता हूँ कि एक छोटे से एसएल का रिस्क लेके अपन कहीं ना कहीं बहुत बड़े टारगेट तक के लिए Market में रुक सकते हैं। अगर Market इस सप्लाई से पहले की तरह अगर इस प्रकार से सेलिंग लेता है, क्योंकि Market में लेवल्स तो ये काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, लेकिन अगर इन लेवल्स के ऊपर Market सस्टेन हो जाता है तो फिर Market में कहीं ना कहीं बाइंग भी अपनों को देखने को मिल सकती है। सो थोड़ा सतर्क रहेंगे। ऊपरी लेवल से अगर यहाँ तक Market टिकता है इकतालीस हज़ार सात सौ तक, तो कहीं ना कहीं Market में अपन सेलिंग का ट्राई करेंगे। आज अपन थोड़ा सा डाटा भी देखेंगे कि Market में डाटा क्या बता रहा है, ठीक है ना। लेवल्स पे डाटा भी चेकआउट करेंगे। चलते हैं ऑप्शन चेन पर, ठीक है, एनएससी ऑप्शन चेन। मैं चाहता हूं एक बार जो है अपन थोड़ा सा Market को अब डायरेक्शन समझे Market का कि चल क्या रहा है, जिससे हमें क्लियर कट थोड़ा सा Market का अनुमान लग पाए। Banknifty की बात हो रही है, Banknifty में चलते हैं, ठीक है। सो देखिए Banknifty में इकतालीस हज़ार पाँच सौ में काफ़ी ज़्यादा रजिस्टर लगा पड़ा है। किस प्रकार मैं ये चीज़ देख रहा हूँ, अगर ओआई की बात कर लो तो कहीं ना कहीं इकतालीस हज़ार पाँच सौ का लेवल अगर मैं चेकआउट करूँगा तो कहीं ना कहीं मुझे ये चीज़ समझ में आ रहा है कि सुपर सॉलिड इसका स्ट्रॉन्ग एक रेजिस्टेंस है इकतालीस हज़ार पाँच सौ। यहाँ अगर देखा जाए तो एक लाख सात हज़ार सात सौ तिरानवे लोट्स पेंडिंग है, मतलब इंटरेस्ट है लोगों का इन लोट्स पे। समथिंग देखो यही फंड आए, अगर ऑप्शन चेन के अकॉर्डिंग बात करें, Market ऊपर कहीं गैप अप ओपन होता है तो अपन Market में एक सेलिंग लगा सकते हैं। अगर इन लेवल से अगर कोई रिजेक्शन मिलता है तो Market में सेल बन सकता है, ठीक है ना, क्योंकि कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण लेवल तो इकतालीस हज़ार पाँच सौ का निकल के आ ही रहा है और Market गैप अप भी ओपन हो रहा है, संभावना है।
ठीक है, और नीचे अगर सपोर्ट की बात करें इकतालीस हज़ार का स्ट्रॉन्ग सपोर्ट हमें देखने को मिल रहा है। सो कहीं ना कहीं फोर्टी वन थाउजेंड का ये स्ट्रॉन्ग लेवल है ये, मतलब राउंडली बात कर लें तो इकतालीस हज़ार पचास अपनों ने लगा रखा है, लेकिन इकतालीस हज़ार का राउंड लेवल जो है काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इन दो लेवल्स पे काफ़ी ज़्यादा मार्केट रुका हुआ दिख रहा है। सो ठीक है गाइस, इसके बाद जो है अपन आई होप आपको Banknifty के लेवल समझ में आ चुके होंगे। इसके बाद अपन बात करें Nifty फिफ्टी के बारे में। देखो मेरा तो ये व्यू है कि मार्केट अगर बहुत अच्छा गैप अप ओपन होता है, ऊपर कोई बेरिशनेस दिखती है, अपन पकड़ के बेच सकते हैं, जिस हिसाब से ऑप्शन डाटा है, जिस हिसाब से प्रीवियस कुछ समय का प्राइस एक्शन है, ये अपन चीज़ आराम से कर पाएंगे, ठीक है ना। अब Nifty फिफ्टी की बात कर लेते हैं। Nifty फिफ्टी क्या कर रहा है, और देखिए देखिए देखिए, और एक लेवल और आप नोट डाउन कर लीजिएगा, फोर्टी वन थाउजेंड टू हंड्रेड का आई थिंक अराउंड बहुत स्ट्रॉन्ग लेवल है, अराउंड, ठीक है, forty one thousand two hundred and fifty का एक स्ट्रॉन्ग लेवल है, ये आप नोट डाउन कर लीजिएगा। अगर मार्केट गैप अप होता है, ठीक है, तो आप, लाइक ऊपर से सेलिंग बनता है तो कहीं ना कहीं पहला रेजिस्टेंस आप ये, पहला सपोर्ट या पहला टारगेट आप ये भी मान सकेंगे। मार्केट स्ट्रॉन्ग है, कहीं ना कहीं ये लेवल प्रीवियस डेज के अकॉर्डिंग भी आपके लिए as a support as a resistance काफ़ी ज़्यादा महत्व रख रहा है। चलते हैं डायरेक्टली Nifty फिफ्टी में। Nifty फिफ्टी में क्या हो रहा है, सो देखिए अपनों ने ग्लोबल मार्केट को एनालिसिस किया है, Banknifty का डाटा एनालिसिस किया और अब Nifty में आया, तो कहीं ना कहीं Nifty को भी एज अ डाटा एनालिसिस भी अपन समझेंगे। डेट टाइम फ्रेम पर Nifty का डायरेक्टली चलते हैं, Nifty क्या कर रहा है देखिए यार, Nifty तो क्लियर कट अपना दिख रहा है, बहुत श्योरिटी के साथ Nifty कर रहा है। क्या कर रहा है ये, ऐसा कुछ दिख रहा है, बिल्कुल क्लियर दिख रहा है कि Nifty, जैसा मैंने अभी कुछ समय पहले बताया, मार्केट में तीन ट्रेंड्स होते हैं, तो Nifty कहीं ना कहीं एक अप ट्रेंड शो कर रहा है। हालांकि अप ट्रेंड Nifty का एक स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड अपन मानेंगे जब Nifty अपना ये प्रीवियस हाई तोड़ दे। ये प्रीवियस हाई जब भी Nifty ब्रेक करेगा तो मार्केट में कहीं ना कहीं प्राइस एक्शन वाइज Nifty एक काफ़ी अच्छा स्ट्रॉन्गली पॉजिटिव हमें शो हो जाएगा। हाल फिलहाल में Nifty के कौन से लेवल हमारे लिए महत्वपूर्ण है, देखिए Nifty के ये एक लेवल है, लेकिन अपर साइड से मैं एक पर्टिकुलरली जोन भी ड्रॉ कर सकता हूँ इसके लिए इस प्रकार, ठीक है। इस जोन पे अपन तीन कैंडल्स को लगभग शो कर पाएंगे कि हाँ इन्होंने सेलिंग दिया है अराउंड, ठीक है। चलते हैं इसी को अपन थोड़ा सा वन आवर टाइम फ्रेम पर समझने का ट्राई करेंगे। ओके सो देखिए कहीं ना कहीं Nifty आपको वन आवर टाइम फ्रेम पर समझ में आ रहा होगा। पहले दो बार सेलिंग कंटिन्यूसली, वापस मार्केट इस जोन पे आ चुका है अराउंड। सो कहीं ना कहीं अगर मार्केट एक गैप अप भी देता है तो अराउंड Nifty में ज़्यादा बड़ा गैप अप नहीं है। देखते हैं मार्केट कितना गैप अप खुलता है, लेकिन Nifty का एक स्ट्रॉन्ग लेवल है, आप नोट डाउन करके रखिएगा। 18,180 का मार्केट में बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग लेवल है। 18,180 का मार्केट में कहीं ना कहीं Nifty में स्ट्रॉन्ग लेवल है। इसके ऊपर मार्केट अगर निकलता है, गैप अप नहीं, डायरेक्टली कंसोलिडेशन करके मार्केट अगर ब्रेकआउट करता है तो कहीं ना कहीं Nifty में काफ़ी अच्छा बाइंग देखने को मिल सकता है। इसमें भी ऑप्शन डाटा एनालिसिस करेंगे, लेकिन उसके पहले प्राइस एक्शन वाइज मुझे लेवल्स चाहिए।
ठीक है, Nifty में देखिए अपर साइड में जोन है तो कहीं ना कहीं डाउन साइड में भी राउंड लेवल की हम बहुत बड़ी रिस्पेक्ट देखेंगे। अट्ठारह हज़ार का लेवल हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। चाहे Market ने रिस्पेक्ट इसे एक से दो बार दिया, लाइक इसके नीचे सस्टेन नहीं हुआ, पहला ही कैंडल ऊपर बाइंग बाइंग और बाइंग, ठीक है। अट्ठारह हज़ार का राउंड लेवल है भैया, इसके ऊपर कैंडल क्लोज हुआ Market में कितने, अट्ठारह हज़ार के ऊपर कैंडल क्लोज हुआ, देन अगला दिन बहुत बड़ा गैप अप। Market में लेवल बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण अपना ये है ही है, ठीक है। कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा यहाँ से डिमांड आ रही है, Market काफ़ी अच्छी बाइंग दे रहा है। सो देखिए अब सबसे पहले अपन चलेंगे डायरेक्टली ऑप्शन चेन पे, ऑप्शन चेन को एनालिसिस करते हैं कि Nifty के ऐसे कौन से महत्वपूर्ण लेवल है जहाँ पर जो है सेलर्स इंटरेस्टेड है, कहीं ना कहीं Market में काफ़ी ज़्यादा अच्छे ओपन इंटरेस्ट देखने को मिलेंगे। ऑसम यार, Nifty में देखिए एक अट्ठारह हज़ार का राउंड लेवल और एक अट्ठारह हज़ार सौ का राउंड लेवल, ठीक है। मतलब Nifty के ये दो महत्वपूर्ण लेवल आपके लिए होने ही वाले हैं। अट्ठारह हज़ार और अट्ठारह हज़ार सौ सेलिंग बता रहा है, एक सेकंड, ओके ओके ओके, ठीक है। राउंड ये आपका अट्ठारह हज़ार सौ का राउंड लेवल है और यही आपका कहीं ना कहीं आप देखेंगे प्राइस एक्शन वाइज भी काफ़ी ज़्यादा एक स्ट्रॉन्ग लेवल, ये एक स्ट्रॉन्ग जोन अपन इसे बोल पाएंगे दिखा रहा है। हालांकि Nifty ने लास्ट टाइम जो अपना फ्राइडे था उस समय इसे ब्रेकआउट करके Nifty ऊपर निकला है, लेकिन उसके बावजूद ये लेवल आपको क्या दिखा रहा है, रजिस्टर दिखा रहा है आपका। अट्ठारह हज़ार का लेवल देख लेते हैं, एक सेकंड रुकिएगा थोड़ा सा यार, वेट अ मिनट, हाँ हम्म ठीक है। देखिए एटीन थाउजेंड का लेवल कहीं ना कहीं एक एक लाख अड़सठ हज़ार पाँच सौ चौंसठ लोट्स का जो है ओपन इंटरेस्ट बता रहा है। उसके एक मतलब काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है आप Nifty का एक लाख अड़सठ हज़ार पाँच सौ चौरानवे का बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट अट्ठारह हज़ार पे है, तो कहीं ना कहीं मिक्सड अप है। उसके बाद अगर Nifty में चलते तो अट्ठारह हज़ार सौ पे, मतलब Market Nifty का क्या बता रहा है, Nifty Market अगर आपको मैं समझाने का ट्राई करूं तो कहीं ना कहीं Nifty Market अपनों को बता रहा है कि अट्ठारह हज़ार सौ से अट्ठारह हज़ार तक के लेवल्स में Nifty में भी आपको कंसोलेशन होता हुआ मिल सकता है। लेकिन Nifty ब्रेक डाउन किया है तो कहीं ना कहीं अपन इसे एज अ सपोर्ट भी कहीं ना कहीं थोड़ा सा हमें शो करना पड़ेगा। तो अब क्या हो सकता है, कंडीशंस क्या हो सकती है, ये मैं आपको समझा देता हूँ। Nifty में आगे के लेवल्स पे कितना ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है। अगर अट्ठारह हज़ार दो सौ की बात करूँ, क्योंकि देखो राउंड लेवल जो होते हैं ना, लाइक सौ, दो सौ, ढाई सौ, ये ढाई सौ पे आपको नहीं दिखेगा Market में डाटा। लेकिन अगर तीन सौ पे, जैसे आप समझिएगा अट्ठारह हज़ार दो सौ पे देखेंगे एट्टी सिक्स थाउजेंड है, अट्ठारह हज़ार दो सौ पचास पे देखेंगे ट्वेंटी टू थाउजेंड है। कहीं ना कहीं किस चीज़ का फर्क है, राउंड नंबर्स का। सो डायरेक्टली अगर बात करें सौ के बाद डायरेक्टली अट्ठारह हज़ार दो सौ पे काफ़ी अच्छा स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, ठीक है ना, क्या है, काफ़ी अच्छा स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है। तो कहीं ना कहीं Nifty अपनों को ये अपर साइड के जो लेवल से ये आपका डाल लेते हैं यहाँ पे अराउंड Nifty अगर आपको इन लेवल्स के अंदर दिखता है तो आप ऊपर से सेल कर सकते हो Nifty में, ऐसा मेरा व्यू है हाल फिलहाल में जो ऑप्शन डाटा दिख रहा है उसके अकॉर्डिंग। गैप अप होता है, कोई नेगेटिव प्राइस एक्शन दिखता है, कोई छोटा सा स्टॉप लॉस दिखता है, तो कहीं ना कहीं मैं एक रिवर्सल का रिस्क ले सकता हूँ, क्योंकि Market मुझे रेंज बाउंड दिख रहा है। अगर Market इसी रेंज बाउंड को कंटिन्यू करता है तो ये चीज़ हो सकता है। वहीं अगर क्या करें, Nifty 18,180 के ऊपर सस्टेन करे, मतलब कैंडल आपका थोड़ा रुकने लगे, तो फिर अपन Nifty में एक अच्छी बाइंग भी देख सकते हैं। कहीं ना कहीं एक अपना Nifty जो है अपना एक जो अप ट्रेंड कर रहा था जिसे साइडवेज में डाल के वापस एक अप ट्रेंड अपना कंटिन्यू कर सकता है। आई होप गाइस आपको वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है सो प्लीज़ इस बार इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आपका एक बहुत ही महत्वपूर्ण कमेंट इस वीडियो पे आना चाहिए, ये वीडियो आपको कैसा लगा है। इसी के साथ हम डेली Market में लाइव भी जुड़ते हैं। कितनी बजे से? मॉर्निंग नौ बजे से तीन बजे तक मंडे टू फ्राइडे आपके साथ Market में लाइव भी जुड़ते हैं। तो कहीं ना कहीं आपको आपका फ़ायदा हो सकता है हमारे साथ लाइव में जुड़ के, कहीं ना कहीं आपको Market में हेल्प हो सकती है Nifty Banknifty एनालिसिस में आपका हमारे साथ लाइव में जुड़ के। लाइव में भी जुड़िएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा और कमेंट आपका बनता है। सो ठीक है, bye bye, take care guys, सीखते रहिए, मस्त रहिए।